सहज मार्ग के सभी अभ्यासियों को प्रणाम। आप सब जानते हैं, हमने अभ्यासी की भूमिका की एक सीरीज आरंभ की है, जिसमें हमने ये बताया है कि Babuji Maharaj ने कहा है कि अभ्यासी को सात बिंदुओं पर ध्यान करना होगा और उनका पालन करना होगा, तभी उनकी आध्यात्मिक प्रगति अच्छी तरह से हो सकती है। तो जो पहला बिंदु है वह है वैराग, और दूसरा बिंदु है ध्यान, और ध्यान के पूर्व की तैयारी, और जो चौथा बिंदु है वह है प्रार्थना, और पांचवा बिंदु जो है वह है सतत स्मरण, और जो छठा बिंदु है वह है भक्ति, और जो अंतिम बिंदु है वह है समर्पण। हम सबको इन सात बिंदुओं का ध्यान रखना चाहिए। जो भी अभ्यासी जब तक अपने पूर्ण लक्ष्य तक ना पहुंच जाए, उन्हें इन सातों बिंदु का ध्यान रखना चाहिए। पिछले वीडियो में हमने आपको वैराग की स्थिति के बारे में बताया था। आज हम उसके दूसरे बिंदु ध्यान पर चर्चा करना आरंभ कर रहे हैं। तो ध्यान हर संस्था में बताया जाता है, लेकिन सहज मार्ग में ध्यान का क्या अर्थ है, हम उस विषय पे चर्चा कर रहे हैं। असल में जो सहज मार्ग में ध्यान लिया जाता है वह राजयोग का परिवर्तित रूप है, जिसको कि हम सहज मार्ग भी कहते हैं। तो ये है क्या? ऋषि पतंजलि ने अष्टांग योग का जो नियम बताया है, उसका जो सातवां सोपान है उसे ध्यान कहते हैं। हम सब जानते हैं कि ऋषि पतंजलि ने अष्टांग योग में हमें आठ नियम बताए थे, जो कि हैं यम, नियम, आसन, प्राणायाम, प्रत्याहार, धारणा, ध्यान और समाधि। तो सहज मार्ग में अष्टांग योग के जो सातवां सोपान है ध्यान, हम वहाँ से आरंभ करते हैं। Babuji ने कहा है, जब हम ध्यान का अभ्यास आरंभ करते हैं तो जो पिछले सोपान हैं यम, नियम, आसन, प्राणायाम, प्रत्याहार, धारणा, यह स्वतः ही पूर्ण हो जाते हैं। तो जो अभ्यास एक लंबी अवधि तक चलना था वह अभ्यास कम समय में पूर्ण हो जाता है, और जो अंतिम स्थिति होती है वह होती है समाधि की।
सहज मार्ग में ध्यान, आप सब जानते हैं बाबूजी ने हमें हृदय में ध्यान करने के लिए बोला है, तो सहज मार्ग में हम हृदय में ध्यान करते हैं। दूसरा बिंदु आता है ध्यान के समय केंद्रीय शक्ति का प्रयोग। ये एक वैज्ञानिक आधार है जो बाबूजी ने हमें बताया है कि अगर हम हृदय में ध्यान करते हैं तो जो केंद्रीय शक्ति है वो अपने आप कार्यरत हो जाती है और वही शक्ति हमें आध्यात्मिक यात्रा में प्रगति देती है। ये जो ध्यान के समय केंद्रीय शक्ति मिलती है, यह वही प्रकृति की शक्ति है जो हमारे मन को मिली थी। तो उसी शक्ति का प्रयोग हम जब हृदय में ध्यान करते हैं तो उसका प्रयोग करते हैं, जो कि हमारी मदद करता है आध्यात्मिक यात्रा में आगे बढ़ने में। सहज मार्ग में हृदय में ध्यान करने के क्या परिणाम होते हैं, अब हम उन बिंदुओं पर बात करेंगे। तो पहला जो बिंदु आता है वह आता है शाश्वत शांति और प्रसन्नता। जब हम हृदय में ध्यान करते हैं और हमारी प्रगति आरंभ होती है तो हमें प्रसन्नता का अनुभव होता है और हमारे भीतर शांति विद्यमान होना आरंभ हो जाती है। उसका मुख्य कारण क्या है? उसका मुख्य कारण यह है कि मन, मन का जो कार्य क्षेत्र है वह हृदय है और हम हृदय को ध्यान के माध्यम से व्यवस्थित कर रहे होते हैं। जब हमारा हृदय व्यवस्थित हो जाता है तब मन स्वतः ही व्यवस्थित हो जाता है। उसके बाद आता है मन अनुशासित व स्वतः नियंत्रित। जब हम मन को व्यवस्थित कर लेते हैं तो मन हमारे नियंत्रण में आ जाता है और जितनी भी इंद्रियां हैं वह हमारे बस में आ जाती हैं और हमारे अनुरूप ही वह कार्य करने लगती हैं। तो इंद्रियां वश में आ जाती हैं और उसके उपरांत इंद्रियों पर हमारा पूर्ण स्वामित्व हो जाता है। तब हमारा मन अपने आप कार्य नहीं करता है, वह हमारे नियंत्रण में होता है। क्यों? क्योंकि हमने केंद्रीय शक्ति से अपने मन को व्यवस्थित कर लिया होता है और धीरे-धीरे जब हमारा अपनी इंद्रियों पर वश हो जाता है तो हमारा प्रकृति पर भी वश हो जाता है। इसका अगर आप वैज्ञानिक आधार देखेंगे तो ईश्वर की शक्ति हमारे मन के द्वारा हमें प्राप्त हुई है। अगर उसी शक्ति को हम साक्षात्कार कर लेते हैं, व्यवस्थित कर लेते हैं, तो धीरे-धीरे हमें प्रकृति पर भी नियंत्रण मिलने लग जाता है। और बाबूजी कहते हैं प्रकृति का नियंत्रण का मतलब है कि फिर वह अभ्यासी प्रकृति के कार्य भी करना आरंभ कर देता है। अब सहज मार्ग में हृदय में ध्यान तो करना है, लेकिन उसके लिए जो प्रणाली बनाई है वह क्या है?
सहज मार्ग की ध्यान प्रणाली में हम प्रातःकाल सूर्य उदय से पूर्व ही हृदय में ध्यान लगाते हैं कि हमारे हृदय में ईश्वरीय प्रकाश विद्यमान है, लेकिन वह प्रकाश कोई बल्ब या लाइट या मोमबत्ती के रूप में नहीं होना चाहिए, वह केवल कल्पना मात्र होना चाहिए। प्रकाश को किसी आकृति में नहीं देखना चाहिए, ये बाबूजी ने हमें स्पष्ट रूप से बताया है। प्रकाश के मूल में देवत्व का विचार, आपको ये मानना चाहिए कि आप जिस प्रकाश का ध्यान कर रहे हैं वह उसके मूल में ईश्वरीय शक्ति ही विद्यमान है। और अंतिम है ध्यान के समय बाह्य विचारों की परवाह न करना। हम सब जानते हैं जब हम खाली होते हैं तो हमारे मन को पंख लग जाते हैं और वह इधर-उधर भटकने लगता है। तो जब हम ध्यान में बैठे होते हैं तो हम खाली ही होते हैं और हम अपने मन को एक बिंदु पर ध्यान के लिए आकर्षित कर रहे होते हैं, तब हमें अवांछित विचार आना आरंभ हो जाते हैं। तो बाबूजी कहते हैं इन बाह्य विचारों की आपको परवाह नहीं करनी है, आपने केवल ये विचार रखना है कि मेरे हृदय में ईश्वरीय प्रकाश विद्यमान है। ये हमारी प्रातःकाल की विधि है। और सायंकाल में क्या करना है, आप सब जानते हैं सहज मार्ग में चार मुख्य बिंदु हैं। सुबह की पूजा, शाम की सफाई, रात को सोने से पूर्व प्रार्थना और पूरे दिन सतत स्मरण में रहना। तो जो ये सायंकाल में हमें क्या करना है वो बाबूजी बता रहे हैं। उलझाब पूर्व विचारों का जाल हमारी संरचना की ठोसता पिघल रही है या पीछे से धुएं के रूप में निकल रही है। जिस प्रकार से हम सुबह ध्यान में बैठे थे, सुबह जैसे हम एक घंटे ध्यान में बैठे थे, ऐसे ही शाम को उसी आसन में हमें बैठकर आधे घंटे तक ये विचार करना चाहिए कि मेरे अंदर जितने भी उलझाव, परेशानियां या पूर्व विचारों का जाल है जो मेरे मन को परेशान कर रहा है और हमारी संरचना की ठोसता जो मेरा स्थूल शरीर है वह सब पिघल कर धुएं के रूप में मेरे शरीर के पीछे से निकल रहे हैं। इससे क्या होता है? इससे आपका मन शुद्ध होता है। जब मन शुद्ध होता है तो हमारी आध्यात्मिक प्रगति होती है। पूर्ण शुद्ध होने पर रुक जाने का आदेश यहाँ बाबूजी ने बताया है कि जो प्रारंभिक अभ्यासी जब अभ्यास प्रारंभ करते हैं तब उन्हें इस सफाई की आवश्यकता होती है। जब पूर्णतः उसकी सफाई हो जाती है तो बाबूजी उसको आदेश देते हैं कि अब तुम्हें सफाई की आवश्यकता नहीं है। और बाबूजी ने ये भी कहा है कि जो नए अभ्यासी हैं वह सुबह पूजा से पूर्व भी लगभग पाँच मिनट तक यही सफाई की जो विधि है इसको अपनाएं। तो सुबह ध्यान से पूर्व पाँच मिनट ये सफाई का कार्यक्रम हमें करना चाहिए।
सहज मार्ग ध्यान प्रणाली का परिणाम, जब आप इस तरह की पूजा, सफाई और प्रार्थना करते हैं तो उसका क्या परिणाम मिलता है? उसका जो परिणाम होता है वह होता है हल्का महसूस होना। तो जो हमारे विचारों की भारीपन हमारे मन में, हृदय में होता है, वह हल्का होना आरंभ हो जाता है। और हल्का होने का अर्थ ही ये है कि हमें आध्यात्मिकता में धीरे-धीरे प्रवेश मिलना आरंभ हो रहा है। उस अवस्था में प्रवेश करना जहाँ ईश्वर स्थित रहता है, क्योंकि हम अपनी ठोसता स्थूल शरीर से आरंभ करते हैं तो धीरे-धीरे हम स्थूल शरीर से दूर होकर हम अपने सूक्ष्म शरीर और कारण शरीर की ओर बढ़ते हैं। तो वह क्षेत्र जो है वो ईश्वर का क्षेत्र है। जब हम स्थूल शरीर से सूक्ष्म क्षेत्र की तरफ जाते हैं तो बाबूजी ने लिखा है कि ये ईश्वर यहाँ पर स्थित रहता है और ये प्रगति का संदेश भी है। जब तक आप हल्का महसूस कर रहे हैं, इसका ये अर्थ हुआ कि आप विचारों के भार से मुक्त हो रहे हैं और आपके धीरे-धीरे संस्कार समाप्त हो रहे हैं। अब हृदय पर ध्यान करना सहज मार्ग में क्यों बताया गया है? तो बाबूजी ने इसका वैज्ञानिक आधार भी बताया है। उसमें क्या है कि मन का कार्य क्षेत्र, जो हृदय है वह मन का कार्य क्षेत्र है। मन जैसा है वैसा ही रहेगा, लेकिन जो उसका कार्य करने का क्षेत्र है वह हमारा हृदय है। सारी परेशानियां मन के अव्यवस्थित होने से ही आरंभ होती हैं और वह अव्यवस्थित होता है हृदय क्षेत्र में। अगर हमने एक बार हृदय क्षेत्र को बाबूजी की बताई हुई पद्धति से व्यवस्थित कर लिया तो हमारा मन स्वतः ही व्यवस्थित हो जाता है। जड़ चेतन जोड़ने की कड़ी, ये बहुत ही गहरी बात है और बहुत कम अभ्यासी ये बात जानते हैं कि जो हमारा हृदय है वह हमारे स्थूल शरीर से सूक्ष्म शरीर में जाने का द्वार भी है। ये बाबूजी ने स्पष्ट रूप से अपनी पुस्तक में लिखा हुआ है सहज मार्गदर्शन में। जड़ चेतन जोड़ने की कड़ी, हृदय जो है वह द्वार है सूक्ष्म शरीर और स्थूल शरीर के बीच का। तो हम जब ध्यान आरंभ करते हैं, और वैसे हमने अपने पिछले वीडियो में बताया भी है कि सबसे पहले हृदय क्षेत्र में हम पिंड देश को ही पार करते हैं जो कि स्थूल शरीर है। तो जड़ चेतन जोड़ने की कड़ी, इसीलिए बाबूजी ने हृदय को चुना है। बाकी संस्थाओं में कई जगह पर त्रिकुटी या भ्रूमध्य या नाभि कहीं पर भी ध्यान लगाने को कहा जाता है, लेकिन बाबूजी ने ये वैज्ञानिक आधार दिया है कि हृदय क्षेत्र में ध्यान करने से अभ्यासी को कैसे लाभ होता है। शरीर के हर कोष को शुद्ध रक्त भेजता है। हम सब जानते हैं हृदय का जो कार्य है वो रक्त को शुद्ध करके शरीर के एक एक कोष सेल तक भेजना है। तो जब हमारा हृदय व्यवस्थित हो जाता है और वह ऊर्जा से भर जाता है, तब बाबूजी चाहें तो उसी हृदय क्षेत्र से किसी भी कोष तक कंपन को पैदा करके वहां पर शक्ति को प्रवाहित कर सकते हैं।
हृदय ही नाभिक है और हृदय ही हमारा एक सेंटर है जहाँ से पूरी व्यवस्था आरंभ होती है। हम हार्ट रीजन में बताया भी है, ए और बी पॉइंट जो हैं वो हमारे इसी हृदय क्षेत्र में आते हैं। यहाँ से कहीं भी कंपन पैदा की जा सकती है, क्योंकि जो रक्त है वो पूरे शरीर के एक एक सेल तक जाता है। तो बाबूजी चाहें तो किसी भी सेल तक वो कंपन इसी हृदय से पहुंचा सकते हैं। तो अब आपको ये समझ आ गया होगा कि सहज मार्ग में जो ध्यान है वह क्या है। देखिए, ध्यान केवल आंख बंद करके बैठ जाना और ये कल्पना करना कि मेरे हृदय में ईश्वरीय प्रकाश है, केवल यहाँ तक सीमित नहीं है। सहज मार्ग में जब आप ध्यान में बैठते हैं तो बाबूजी की प्राण आहुति का प्रवाह आपके अंदर आना आरंभ हो जाता है और केंद्रीय शक्ति उसमें जागृत हो जाती है और वही कार्य कर रही होती है हमारी प्रगति की। तो जो केंद्रीय शक्ति है वह सबसे भीतर होती है, उसके ऊपर तरह-तरह के विचारों और संस्कारों के आवरण होते हैं। जब हम ध्यान करते हैं तो वो केंद्रीय शक्ति अपनी ऊर्जा से उन सारे बादलों को तितर-बितर कर देती है और हर एक बिंदु, कमल, ग्रंथि को शुद्ध करते हुए हमें हमारे अंतिम लक्ष्य तक ले जाती है। तो बात ये आती है कि ध्यान क्या है। ध्यान मन को व्यवस्थित करने की विधि है और सहज मार्ग में हम राजयोग, जो कि पतंजलि ऋषि का अष्टांग योग है, उसके सातवें सोपान से आरंभ करते हैं और हम जो ध्यान करते हैं वह हम हृदय में करते हैं। बाबूजी ने कहा है कि अगर आपको हृदय में किस जगह ध्यान करना है उस बात पर ध्यान देना है, तो जहाँ पर आपको धड़कन सुनाई देती है आप वहाँ पे ध्यान लगाइए। और अगर आप तकनीकी रूप से देखें तो हमने जो आपको बताया था बी पॉइंट, तो बी पॉइंट उसी जगह पर होता है जहाँ पर हमारी धड़कन होती है। इस प्रकार से हम ध्यान लगाना आरंभ करते हैं और धीरे-धीरे हमारा हृदय व्यवस्थित हो जाता है और मन व्यवस्थित हो जाता है। तो सहज मार्ग में जो अभ्यासी की भूमिका है उसका जो दूसरा बिंदु है वह है ध्यान का। तो हमें ध्यान से जो लाभ होता है वो बाबूजी ने यहाँ पे वैज्ञानिक आधार से हमें बताया है और हमें विश्वास है कि इस वीडियो के बाद आपको ये स्पष्ट हो गया होगा कि सहज मार्ग में ध्यान क्या है और सहज मार्ग में ध्यान की प्रक्रिया क्या है। धन्यवाद।